हेलो दोस्तों, welcome back to vision classes. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं project management and entrepreneurship के unit 1 के बारे में। ओके, तो देखिए ये सब्जेक्ट आपका 3 क्रेडिट का होता है और अगर आपको इसमें नंबर गेन करने हैं तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो देखिए पहला टॉपिक है हमारा कि entrepreneur क्या होता है। ओके, देखिए entrepreneur एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि अपने खुद के आइडियाज़, खुद के इनोवेशन, खुद के थिंकिंग से एक नए बिजनेस को स्टार्ट करता है। ठीक है, क्यों? ताकि वो एक प्रोडक्ट या सर्विस को लॉन्च कर सके, ताकि जो सोसाइटी की नीड्स हैं वो उन्हें पूरा कर सके। ठीक है, ये हो गया हमारा entrepreneur. तो आइए देखते हैं, an entrepreneur is a person who starts and run their own business. They take risk to make money from the ideas और प्रोडक्ट। देखिए entrepreneur एक व्यक्ति होता है जो कि एक नए बिजनेस को स्टार्ट करता है। कैसे? जिसमें वो अपने खुद के पैसे को यूज़ करके और हाई रिस्क लेके किसी भी आइडियाज़ या प्रोडक्ट को लॉन्च करता है। तो ये हो गया हमारा entrepreneur. नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, entrepreneurs aims to generate profit and build a successful enterprise. तो देखिए entrepreneur का एम होता है कि वो प्रॉफिट जनरेट कर सके और एक सक्सेसफुल इंटरप्राइज को बिल्ड कर सके। इंटरप्राइज आपके हो गया जैसे कि एक ऑर्गेनाइजेशन या फिर एक कंपनी हो गई जिसमें डिफरेंट टाइप के सर्विसेज को प्रोवाइड किया जा सके। ओके, तो ये हो गया हमारा इंटरप्राइज। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, they come up with new innovative ideas, products और services to offer in the market. तो देखिए जो entrepreneur होते हैं वो मार्केट में एक नए आइडियाज़ के साथ उतरते हैं। वो मतलब research करके आते हैं कि जैसे कि वहाँ की जो सोसाइटी है, वहाँ की जो पब्लिक है, उनकी नीड्स क्या है और उसके हिसाब से मतलब वो वहाँ पे सर्विस या प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं ताकि वहाँ पे वो जो उनकी नीड्स है उसको वो पूरा कर सके। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Okay, entrepreneurs take financial risks investing their own money to start and grow their own business. देखिए जो entrepreneurs होते हैं वो फाइनेंशियल रिस्क लेते हैं। कैसे? क्योंकि वो अपने खुद के पैसे को इन्वेस्ट करते हैं अपने बिजनेस में ताकि उनका बिजनेस ग्रो हो सके। तो बिजनेस में वो पैसे कहाँ से लगाते हैं? देखिए या तो वो फैमिली से पैसे लेते हैं या फिर अपने फ्रेंड्स से लेते हैं या फिर वो अपने जो स्टार्टअप होते हैं उनके आइडियाज़ को बैंक में दिखा के उनसे लोन लेते हैं। ओके, तो ये हो गया कि यहाँ पे ये entrepreneurs जो होते हैं वो पैसे कहाँ से लाते हैं। ओके, और जब ये पैसे लगाएंगे तो इसमें रिस्क भी बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है, तो जो entrepreneurs होते हैं वो बिजनेसमैन के मुकाबले रिस्क ज़्यादा लेते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, they play a key role in driving economic growth and innovation in a society.
जो entrepreneurs होते हैं वो अपनी इकोनॉमिक्स की ग्रोथ में बहुत ही एक महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। ओके, जैसे कि मान लीजिए जब तक आपके कंट्री में entrepreneurs नहीं होंगे तो इंटरप्राइजेज नहीं होंगी, और जब इंटरप्राइज नहीं होगी तो वहाँ पे जो entrepreneurs होंगे वो अपनी बिजनेस को आगे कैसे बढ़ाएंगे, और जब तक बिजनेस वहाँ पे नहीं होगा तो सोसाइटी में ग्रोथ नहीं होगा, वहाँ की इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, कंट्री की जीडीपी कम हो जाएगी। तो ये सब बहुत सारे इकोनॉमिक फैक्टर हो गए। ओके, तो अगला टॉपिक है हमारा entrepreneurship क्या होता है। ओके, तो देखिए देखिए जो entrepreneur होता है वो एक पर्सन होता है जो कि एक बिजनेस को स्टार्ट करता है, ठीक है। और जो entrepreneurship होता है वो एक प्रोसेस होता है कि वो अपने बिजनेस को कैसे स्टार्ट करेगा, फिर कैसे उसको रन कराएगा, ठीक है, और आगे किसके प्रोसेस होते हैं। और जो इंटरप्राइज होता है वो जब लास्ट अपने आप प्रोडक्ट या सर्विस को डिलीवर करते हैं मार्केट में, तो वो होता है आपका इंटरप्राइज, ठीक है। तो आइए देखें आगे। Entrepreneurship is the process of starting and running a business, taking on financial risk in the hope of making a profit. तो देखिए जो entrepreneurship होता है वो एक प्रोसेस होता है जिसमें स्टार्टिंग और रनिंग फेज होता है बिजनेस का। ओके, और इसमें हम बहुत ही हाई फाइनेंशियल रिस्क लेते हैं ताकि हम प्रॉफिट बना सकें। फाइनेंशियल रिस्क कैसा हो गया, जैसे कि मान लीजिए आप बैंक से लोन लेते हैं, फैमिली से आप लोन लेते हैं, या फिर अपने फ्रेंड से पैसे ले लेते हैं अपने बिजनेस को रन कराने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनेंशियल रिस्क। ओके, आगे देखते हैं। It involves identifying opportunity, organizing resources and taking innovative ideas to create and deliver product और सर्विसेज इन द मार्केट. तो देखिए अपॉर्चुनिटी कैसे आपको आइडेंटिफाई करनी पड़ती है। फॉर एग्जांपल में देखिए कोविड के टाइम में जैसे कि देखिए सी एस ब्रांच कैसे एकदम पीक पे था, सी एस और आई टी, और मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या फिर अदर ब्रांचेस बहुत ही डाउन चले गए थे। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे जो ऑनलाइन काम था, ऑनलाइन जो वर्क थे वो ज़्यादा बढ़ गए थे। ओके, तो ये आपकी अपॉर्चुनिटी हो गई। ऑर्गेनाइजिंग रिसोर्सेस हो गए, जैसे कि उस टाइम पे उस टाइप के रिसोर्सेज आपको ऑर्गेनाइज करने पड़ते थे जो कि यूज़फुल हो, और वहाँ पे क्रिएटिव आइडियाज़ को यूज करके मार्केट में उस टाइप के प्रोडक्ट या फिर सर्विस को आपको प्रोवाइड करना पड़ता था, जिससे कि आप पब्लिक या सोसाइटी की नीड्स को पूरा कर सके। ओके, तो ये हो गया हमारा entrepreneurship, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा नीड ऑफ entrepreneurship, ठीक है। तो entrepreneurship की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है या फिर इसकी नीड्स क्या है, ठीक है। Life line of the nation, इसमें पहला पॉइंट कह रहा है कि no country can develop without development of entrepreneurship. तो इसका मतलब यह है कि कोई भी कंट्री या फिर कोई भी जो नेशन हो गया वहाँ पे अगर फैक्ट्री नहीं होगी, ऑर्गेनाइजेशन नहीं होंगे, बड़े-बड़े मतलब entrepreneur नहीं होंगे, तो उस कंट्री की डेवलप कहाँ से हो पाएगी। तो यही इसमें बोला जा रहा है कि कोई भी कंट्री तब तक डेवलप नहीं होगी जब तक वहाँ पे entrepreneurship ना हो या फिर इंटरप्राइज ना हो, ठीक है।
Second point, every nation tries to increase its trade by having more enterprise. Okay, सारे कंट्री यहाँ पे मतलब कोशिश करते हैं कि इनके कंट्री में अधिक से अधिक ट्रेड हो, ठीक है। तो जब तक इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं होगा प्रोडक्ट की, सर्विसेज की, तो वहाँ पे उस कंट्री का ग्रोथ नहीं होगा। ओके, थर्ड पॉइंट है, so entrepreneurship is a parameter to measure the development of a country. तो यहाँ पे बता रहा है कि देखिए entrepreneurship एक ऐसा पैरामीटर है जिससे हम किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट को मेजर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए इलॉन मस्क हो गए हैं, जेफ बेजोस हो गए हैं, ये सब entrepreneur हैं, ठीक है। तो इनकी वजह से उस कंट्री की जीडीपी हो गई, इकोनॉमी हो गई, एम्प्लॉयमेंट रेट हो गया, इन सब में ग्रोथ बहुत अच्छा हुआ है, ठीक है, ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। नीड ऑफ entrepreneurship का दूसरा point, it's provide innovation. Okay, मतलब कि जो entrepreneur होते हैं वो लोगों को, सोसाइटी को या फिर कंट्री को इनोवेशन प्रोवाइड करते हैं ताकि वहाँ पे अच्छे से काम हो सके। ओके, तो इसमें पहला पॉइंट है entrepreneurs are innovators who develop new business ideas. तो इसका मतलब है कि जो entrepreneur होते हैं वो इनोवेटर्स होते हैं। ओके, नई नई आइडियाज़, नए नए research, मार्केट अपॉर्चुनिटी, लोगों की नीड्स को मतलब माइंड में रखते हुए वो नए नए बिजनेस आइडियाज़ को डेवलप करते हैं। ओके, सेकंड पॉइंट है आपका they try new method of production, new technology, new way of marketing E T C. इसका मतलब है कि वो नए नए मतलब मेथड को यूज़ करते हैं प्रोडक्शन के लिए, नई नई टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं ताकि वो मार्केट में एक नए अच्छे प्रोडक्ट या फिर सर्विस को लॉन्च कर सके। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड पॉइंट है हमारा ग्रोथ ऑफ इकोनॉमी। तो देखिए entrepreneurship की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है, ताकि हम किसी भी कंट्री के इकोनॉमिक में ग्रोथ कर सकें। ओके, तो पहला पॉइंट है हमारा entrepreneurs helps in development of a country by increasing its GDP. तो देखिए जो entrepreneur होते हैं वो एंटरप्राइज लॉन्च करते हैं जिसमें कि बहुत सारे प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज को एक से दूसरे कंट्री में एक्सपोर्ट या इंपोर्ट कर सके, जिसकी वजह से हमारी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ होती है। ओके, जीडीपी आपका होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो इसका मतलब होता है कि किसी भी कंट्री में, ठीक है, एक मतलब बॉर्डर के अंदर एक साल या फिर छः महीने के अंदर कितनी प्रोडक्ट या सर्विसेज की जो टोटल कॉस्ट होती हैं वो होता है आपका जीडीपी। ओके, सेकंड पॉइंट है it uses local resources and it's also increase export. तो कोई भी कंट्री जो होती है वो अपनी लोकल रिसोर्सेज को यूज़ करती है, कोई भी मतलब जैसे कि मसाले हो गए या फिर कहीं पे जो फ्रूट्स हो गए, ये सब यूज़ करती हैं और इसका एक्सपोर्ट दूसरी कंट्री में ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इकोनॉमी उस कंट्री की इंक्रीज़ होती है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
चौथा पॉइंट है हमारा इंक्रीज प्रॉफिट। देखिए entrepreneurship की हमें इसलिए ज़रूरत पड़ती है ताकि हम प्रॉफिट इंक्रीज कर सकें। तो पहला पॉइंट है इसमें entrepreneur always tries to minimise cost and increase efficiency. तो वो हमेशा चाहते हैं, मतलब कोशिश करते हैं कि जो प्रोडक्ट की कॉस्ट हो या फिर जो सर्विसेज की कॉस्ट हो वो कम से कम हो, और जो इफ़िशियंसी हो बेचने की या फिर बनाने की वो ज़्यादा से ज़्यादा हो। Okay, second point, this all helps in increase profit and get utilization of product. तो ये मदद करता है कि जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा से ज़्यादा होता है। ओके, और जो प्रोडक्ट का यूटिलाइजेशन है, मतलब कि उस प्रोडक्ट को हम अधिक से अधिक यूज करते हैं, जिसकी वजह से प्रॉफिट इंक्रीज होती है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। पांचवा पॉइंट है हमारा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। तो देखिए entrepreneurship की हमें इसलिए भी ज़रूरत पड़ती है ताकि हम किसी भी कंट्री में एम्प्लॉयमेंट जो अपॉर्चुनिटी है उसको बढ़ा सकें। तो पहला पॉइंट है इसमें entrepreneurship not only provide self employment. तो देखिए कोई भी इंटरप्राइज एक सिंगल व्यक्ति नहीं चला सकता, ओके, उसमें बहुत सारे लोगों को ज़रूरत पड़ती है चलाने के लिए। Okay, second point, it provides employment opportunity to more and more people in case of successful enterprise. तो जब कोई भी कंपनी या फिर इंटरप्राइज जो लॉन्च होती है या फिर स्टार्ट होती है, तो अगर वो कुछ महीनों या कुछ सालों बाद अगर सक्सेसफुल हो जाती है तो उसकी वजह से उस कंट्री में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी बढ़ जाती है एम्प्लॉयमेंट की, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पीपल जो होते हैं, जो लोग होते हैं उस कंट्री के या फिर अदर भी कंट्री के लोग उसमें आके काम करते हैं। तो ये भी हेल्प करता है उस कंट्री की एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को इंक्रीज़ करने में। ओके, तो ये हमारा हो गया नीड ऑफ entrepreneurship. आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा entrepreneur और इंट्राप्रेन्योर में क्या डिफरेंस होता है। मतलब कि हम entrepreneur किसे कहते हैं, इंट्राप्रेन्योर किसे कहते हैं, इनके काम क्या होते हैं। ओके, तो मैं सबसे पहले entrepreneur आपको बता देता हूँ कि क्या होता है। देखिए कोई भी एक अकेला व्यक्ति जो अपने आइडियाज़, अपने इनोवेशन, अपने खुद के कैपिटल को यूज़ करके एक इंटरप्राइज या फिर एक किसी भी बिजनेस को लॉन्च करता है, वो आपका entrepreneur होता है। ओके, और जो इंट्राप्रेन्योर होता है वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करता है, मतलब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करता है बिना कैपिटल यूज किए हुए, लो रिस्क पे और न्यू आइडियाज़ के साथ, वो इंट्राप्रेन्योर होता है। जो entrepreneur होते हैं वो आपके इलॉन मस्क हो गए, और जो आई वाला इंट्राप्रेन्योर होते हैं वो आपके गूगल के जो सीईओ हैं सुंदर पिचाई, वो हो गए। ओके, तो मैं सबसे पहले entrepreneur से शुरुआत करता हूँ। पहला पॉइंट है entrepreneur is a free thinker. तो जो entrepreneur होते हैं वो फ्री थिंकर होते हैं, मतलब कि उनकी खुद की ऑर्गेनाइजेशन होती है, उनकी खुद की कंपनी होती है, वो खुद के कैपिटल को यूज़ करके हाई रिस्क पे अपनी ऑर्गेनाइजेशन को डेवलप करते हैं। तो वो फ्री थिंक होते हैं, खुद का सोच सकते हैं कि उनको कि क्या चेंज करना है पॉलिसी में, या फिर ऑर्गेनाइजेशन को कैसे हैंडल करना है, कैसे काम करवाना है लोगों से, ये हो गया। ओके, इंट्राप्रेन्योर का पहला पॉइंट क्या कह रहा है, entrepreneur is forced to think within organisation. तो इनको कमांड दिया जाता है entrepreneur से कि आपको कंपनी को कैसे चलाना है अंदर से। ओके, ये हो गया इंट्राप्रेन्योर। देखिए entrepreneur का दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, entrepreneur is an independent person. Okay, जो entrepreneur होते हैं वो आज़ाद होते हैं, क्योंकि वो खुद का अपना पैसा लगाए हैं, खुद की उनकी कंपनी है, तो वो कुछ भी कर सकते हैं, उन पर कोई दबाव नहीं। ओके, और जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं, तो देखिए दूसरा point, entrepreneur is dependent on entrepreneur. तो जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं वो entrepreneur पे डिपेंड होते हैं, जो entrepreneur उन्हें कहता है वो उन्हें करना पड़ता है। ओके, entrepreneur का थर्ड पॉइंट देखिए, an entrepreneur needs to collect money to support their business idea. Okay, तो जो entrepreneur होते हैं वो अपने फैमिली से, अपने फ्रेंड से या फिर अपने बिजनेस आइडिया को यूज़ करके पैसे मतलब कलेक्ट करते हैं फैमिली से या फ्रेंड से, ताकि जो उनके पास बिजनेस आइडियाज़ हैं उन पे वो काम कर सकें। ठीक है, और जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं तो इनका थर्ड पॉइंट देखिए, an entrepreneur don't need to collect money to support business. तो जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं वो तो किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करते हैं, तो उन्हें पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, वो सब entrepreneur या फिर जो कंपनी होती है वो प्रोवाइड करती है, इनको बस अपने आइडियाज़ या अपने जो इनोवेटिव आइडियाज़ है उनको यूज़ करके कंपनी के लिए काम करना पड़ता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Entrepreneur और इंट्राप्रेन्योर में जो चौथा पॉइंट है डिफरेंस, वो है कि देखिए जो entrepreneur is rewarded by profit for taking risk. जो entrepreneur होते हैं वो खुद के पैसे को यूज़ करते हैं जिसमें हाई रिस्क होता है, तो जो भी कंपनी की जो प्रॉफिट होती है वो entrepreneur के हिस्से में जाता है। ओके, इंट्राप्रेन्योर का देख लेते हैं चौथा point, entrepreneur is not rewarded by profit in work but gets salary and promotion. तो जो इंट्राप्रेन्योर होता है उसको तो अपना कैपिटल यूज़ नहीं करना होता है, तो उसको प्रॉफिट से रिवार्डेड नहीं किया जाता, मतलब उसको प्रॉफिट नहीं दिया जाता है, उसको सैलरी देते हैं या फिर इंसेंटिव देते हैं और उसको प्रमोशन मिलता है। ओके, entrepreneur का जो पांचवा पॉइंट है वो है कि entrepreneur is owner and does not report to anybody in the business. तो जो entrepreneur होते हैं वो तो खुद के मालिक होते हैं, तो उन्हें किसी और को जो काम हो रहे होते हैं कंपनी में, तो उन्हें किसी और को रिपोर्ट या फिर बताने की उन्हें कोई ज़रूरत नहीं होती। ओके, इंट्राप्रेन्योर का देख लेते हैं पांचवा point, Entrepreneur is employ so he can submit report of project. तो देखिए जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं वो किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करते हैं तो वो एक एम्प्लॉय की तरह काम करते हैं, ठीक है। तो उन्हें हर एक चीज़ का जो कंपनी में एक्टिविटी हो रही है किसी भी प्रोजेक्ट से रिलेटेड, तो उन्हें टाइम टाइम से जो entrepreneur होते हैं या फिर जो उनसे अपर पोस्ट के होते हैं उन्हें रिपोर्ट सबमिट करना पड़ता है, ओके। तो ये हो गया हमारा entrepreneur और इंट्राप्रेन्योर के बीच में डिफरेंस, ओके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा entrepreneur और entrepreneurship के बीच में डिफरेंस, ओके। तो देखिए पहला पॉइंट है इसमें entrepreneur is a person, मतलब कि जो entrepreneur होते हैं वो एक पर्सन होते हैं, मतलब एक व्यक्ति होते हैं जो कि एक नए बिजनेस या वेंचर या फिर उसको कह सकते हैं आप स्टार्टअप को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये entrepreneur हो गए। और entrepreneurship में पहला पॉइंट है entrepreneurship is a process, मतलब कि entrepreneurship एक प्रोसेस होता है जिसमें जो entrepreneur होते हैं वो एक बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, रन कराते हैं, मतलब कि पूरे जो प्रोसेस होता है स्टार्टिंग से लेके एंड तक का वो होता है प्रोसेस जिसको हम entrepreneurship कहते हैं, ओके। entrepreneur का दूसरा पॉइंट है entrepreneur is a risk bearer, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो मान लीजिए कोई डिसीजन लेता है या फिर जो काम हो रहा है उसमें चीज़ों के मतलब ना होने की संभावना को ध्यान में जो रखता है व्यक्ति, उसे हम रिस्क बियरर कहते हैं, ओके। entrepreneurship के दूसरे पॉइंट को देख लेते हैं, it is a risk bearing activity. इसका मतलब है कि जो भी एक्टिविटी हो रही है उस बिजनेस में, उस स्टार्टअप के दौरान, तो उसमें जो एक्टिविटी हो रही है और जो उसमें रिस्क अपीयर हो रहे हैं वो हो गया आपकी risk bearing activity, okay. Entrepreneur में थर्ड पॉइंट है entrepreneur is an innovator, okay. तो इसका मतलब है कि कोई भी एक ऐसा व्यक्ति जो कि एक नए आइडियाज़ या फिर एक नए मेथड या फिर प्रोडक्ट या फिर किसी सर्विसेज को इंट्रोड्यूस कराता है किसी मार्केट में नए चेंजेस लाने के लिए सोसाइटी के लिए, वो होता है आपका इनोवेटर, ओके। entrepreneurship में थर्ड पॉइंट देख लेते हैं, it is a process of innovation. इसका मतलब है कि जब हम किसी आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करते हैं, उसको क्रिएट करते हैं, फिर उसको डेवलप करते हैं ताकि हम उस एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में वैल्यू ऐड कर सकें, तो ये होता है आपका इनोवेशन, ओके। entrepreneur का फोर्थ पॉइंट देख लेते हैं, entrepreneur is a leader, मतलब कि देखिए अब entrepreneur है तो जाहिर सी बात है वो लीडर होगा, क्योंकि वो उसकी खुद की कंपनी है, वो खुद का उसका मालिक है, वो जो रूल्स बनाएँगे, जो पॉलिसी बनाएँगे, उस पर उनके कंपनी के अंदर लोगों को काम करना पड़ेगा। तो ये हो गया entrepreneur is a leader, okay. Entrepreneurship में देख लेते हैं fourth point, entrepreneurship is nothing but leadership. तो वही जो प्रोसेस होते हैं अपने कंपनी को कंट्रोल करने के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए, रिसोर्सेज को देखने के लिए, टाइम मैनेजमेंट में जो काम हो रहे हैं कंपनी के अंदर उसको देखने के लिए। ओके, entrepreneur में फिफ्थ पॉइंट है entrepreneur is an administrator. तो इसका मतलब है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है अपने ऑर्गेनाइजेशन या फिर सिस्टम या फिर इंस्टीट्यूट में जो ऑपरेशन हो रही है या फिर जो काम हो रहा है उसको मैनेज करने के लिए या फिर कंट्रोल करने के लिए, जिसे हम एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं। ओके, और Entrepreneurship में फिफ्थ पॉइंट देख लेते हैं, entrepreneurship is administration. इसका मतलब है कि ये देखिए जो entrepreneur होता है वो पर्सन होता है और जो entrepreneurship होते हैं तो इसमें जो भी पॉइंट है ये एक प्रोसेस होता है। तो एडमिनिस्ट्रेशन भी एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम ऑर्गेनाइज करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं एक्टिविटीज जो होती हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ओके, जिसमें कुछ पॉइंट्स आपके आते हैं जैसे कि प्लानिंग हो गया, ऑर्गेनाइजिंग हो गया, डायरेक्टिंग हो गया, कंट्रोलिंग हो गया, ऐसे बहुत सारे मतलब डिफरेंट टाइप के ऑपरेशन होते हैं जो कि आपको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर देखने पड़ते हैं। तो ये हो गया हमारा entrepreneur और entrepreneurship के बीच में डिफरेंस। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा factors affecting entrepreneurship development. Okay, तो इसमें बताया गया कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो कि entrepreneurship डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं। ओके, तो इसमें सबसे पहला हेडिंग है इकोनॉमिक फैक्टर्स, जिसमें आपके अंदर आते हैं पॉइंट्स कैपिटल हो गया, रॉ मटेरियल, लेबर, मार्केट और इंफ्रास्ट्रक्चर। ओके, दूसरा फैक्टर है सोशल फैक्टर, जिसमें आपके पॉइंट्स आते हैं attitude of society, education, family background और कल्चर। ओके, तो इन दोनों फैक्टर्स को हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। ओके, तो गाइज आप लोग ध्यान रखिए कि जो भी इसमें पॉइंट्स बताए जा रहे हैं उसको आप लोग नोट्स करते रहिए। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इतना आपके लिए मतलब काफी होगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इकोनॉमिक फैक्टर्स के बारे में। ओके, तो इसमें सबसे पहले आता है आपका कैपिटल। तो देखिए, capital is essential for entrepreneurs to start and grow their business. मतलब कि कैपिटल क्या होता है? कैपिटल मनी होता है जो कि आप अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। तो देखिए ये सबसे मतलब इसेंशियल पार्ट होता है आपके पूरे बिजनेस का, जिससे कि हमारा बिजनेस ग्रो होता है। ठीक है, तो कैपिटल हो गया। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल क्या होता है? जो आप रिसोर्सेस यूज करते हैं अपने बिजनेस में या फिर प्रोडक्ट या फिर जो भी आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं कस्टमर को या सोसाइटी को, तो वो होता है आपका रॉ मटेरियल। तो देखते हैं, its availability is vital for production of goods and services. तो देखिए रॉ मटेरियल बहुत ही जरूरी होता है आपके प्रोडक्शन में, जैसे कि आप जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि गुड्स हो गए हैं, सर्विसेज हो गए हैं, तो इसमें रॉ मटेरियल की जरूरत बहुत पड़ती है। ठीक है, विटल होता है आपका महत्वपूर्ण। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हमारा labour. Workers are important for entrepreneurs because they help business success. तो देखिए बिना लोगों के आपके जो बिजनेस है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। ओके, तो जिसमें लेबर बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स है, मतलब यही फैक्टर होते हैं जो कि आपकी entrepreneurship डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
इकोनॉमिक फैक्टर्स में हमारा नेक्स्ट पॉइंट है market. Okay, the market provides opportunity for entrepreneurs to identify and meet customer needs, run business, growth and innovation. इसका मतलब है कि देखिए जो मार्केट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है Entrepreneurship डेवलपमेंट में। कैसे? देखिए जो मार्केट होता है वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है एंटरप्रेन्योर्स को, ताकि उनको पता चल सके कि जो सोसाइटी है या फिर जो आसपास के उनके लोग हैं उनकी क्या नीड्स हैं और कैसे प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज उनको प्रोवाइड करने हैं। ओके, जिसमें एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं उनको सोसाइटी में जाना पड़ता है, मार्केट में जाना पड़ता है और वो research करते हैं कि यहाँ पे जो लोग हैं उनको कैसी मतलब प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज को प्रोवाइड करना है, ठीक है, जिसकी वजह से वो उस हिसाब से इनोवेट करते हैं अपने प्रोडक्ट को या सर्विसेज को और लॉन्च करते हैं मार्केट में, जिससे उनका बिजनेस ग्रोथ होता है। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर। तो आइए देखते हैं। Good infrastructure like roads and internet help entrepreneurs by making it easier to do business. इसका मतलब है कि जब तक आपके ऑर्गेनाइजेशन या फिर आपकी कंपनी में फैसिलिटी अच्छी नहीं होगी, जैसे कि मान लीजिए आपके आसपास का जो रोड हो गया, ट्रांसपोर्टिंग फैसिलिटी हो गई या फिर इंटरनेट प्रोवाइड जो हो गया, तो वो अगर अच्छा नहीं हुआ, वो अगर पुअर हुआ तो वहाँ पे अच्छे से काम नहीं हो पाएगा। ओके, तो ये सब भी अफेक्ट करते हैं Entrepreneurship डेवलपमेंट को। ओके, जिसकी वजह से आपकी बिजनेस इजी होती है, इजी वे में आपकी बिजनेस ग्रो होती है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग Entrepreneurship डेवलपमेंट में जो दूसरा पॉइंट है हमारा वो है सोशल फैक्टर। तो सोशल फैक्टर मतलब हो गया जैसे कि जो आपके आसपास के सोसाइटी हैं, लोग हैं, तो ये भी एक फैक्टर होता है जो कि अफेक्ट करता है Entrepreneurship डेवलपमेंट के। तो आइए देखते हैं। पहला पॉइंट है इसमें एटीट्यूड ऑफ सोसाइटी। तो एटीट्यूड ऑफ सोसाइटी मतलब कि जो आपके सोसाइटी है वहाँ पे जो लोग हैं उनका मतलब रहन सहन भी बहुत मैटर करता है कि कैसे उनका रहन सहन। ओके, तो देखते हैं। When society encourages entrepreneurship it helps people take risk, come up with new ideas and grow their businesses. Okay, तो इसका मतलब है कि मान लीजिए आपके आसपास में लोग रहते हैं, तो अगर वो आपको जब तक मोटिवेट नहीं करेंगे आपके मतलब काम में या फिर आपके बिजनेस में, तब तक आप मोटिवेट नहीं होंगे, जिसकी वजह से आप डीमोटिवेट हो जाएँगे, आपका काम में मन नहीं लगेगा। तो देखिए जब तक आपके आसपास के लोग आपको इनकरेज नहीं करेंगे या फिर आपको उत्साह नहीं करेंगे आपको काम करने में, तब तक आपका जो बिजनेस है वो ग्रो नहीं होगा। ठीक है, तो इसमें बताया जा रहा है कि देखिए जब तक जब आपके जो सोसाइटी के लोग हैं वो आपको इनकरेज करेंगे, जिसकी वजह से आप हाई रिस्क लेंगे, न्यू आइडियाज पे वर्क करेंगे, न्यू इनोवेशन करेंगे, जिसकी वजह से आपका बिजनेस ग्रो होगा। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट है इसमें education. Education teaches people what they need to know to start and run successful business. इसका मतलब है देखिए एजुकेशन एक सबसे मतलब पावरफुल चीज़ है इस दुनिया में जो कि लोगों को हेल्प करता है कि उन्हें क्या जानना चाहिए अपने बिजनेस से रिलेटेड और अपने बिजनेस को कैसे स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि entrepreneurship डेवलपमेंट को अफेक्ट करता है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सोशल फैक्टर में जो नेक्स्ट आपका पॉइंट है वो होता है फैमिली बैकग्राउंड। ओके, तो देखिए, it provide support, resources and role model that shape person attitude and ability to start and running businesses. इसका मतलब है, देखिए, बहुत सारे लोग होते हैं जो अपनी फैमिली को या फैमिली के मेंबर्स को देख के बहुत चीज़ सीखते हैं, मतलब कि जो बिहेवियर या जो एटीट्यूड हो गया, जो एबिलिटी हो गई, वो अपने घर के लोगों को देख के सीखते हैं, ठीक है। तो इसमें जो आपकी फैमिली होती है वो आपको फाइनेंशियल सपोर्ट भी करती है ताकि आप जो बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं उसमें अच्छा ग्रोथ हो, ठीक है। तो जो फैमिली बैकग्राउंड होती है वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके entrepreneurship डेवलपमेंट में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कल्चर। देखते हैं, culture affects entrepreneurship by influencing how people feel about taking risk, trying new things and start business. तो देखिए, आपका इन्वायरमेंट जो है, जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ पे आसपास के जो लोग होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आप कैसे रहते हैं, आपका एटीट्यूड क्या है, आप लोगों से कितना सीखते हैं, लोगों को देख के आप कितना मोटिवेट होते हैं। तो ये भी हेल्प करता है कि आप अपने बिजनेस में उस हिसाब से रिस्क लेते हैं, नई नई चीज़ों को ट्राई करते हैं कि ये कर देंगे तो वो होगा, ये करेंगे तो वो होगा, ठीक है, जिससे आपका बिजनेस अच्छा रन करता है और आप बेटर, मतलब ये होता है प्रोबेबिलिटी कि आपका जो बिजनेस हो वो ग्रो होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे सोशल फैक्टर्स entrepreneurship डेवलपमेंट के। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा project management and entrepreneurship के unit 1 का, वो है इंट्राप्रेन्योर। ओके, देखिए, इंट्राप्रेन्योर एक ऐसा व्यक्ति या एक ऐसा पर्सन कह सकते हैं जो कि किसी भी कंपनी या फिर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रह के जो काम करता है, उस कंपनी के अंदर, वो होता है हमारा इंट्राप्रेन्योर। और entrepreneur क्या होता है? एक ऐसा व्यक्ति जिसकी खुद की एक कंपनी होती है, वो होता है entrepreneur. जैसे कि मान लीजिए आप हो गए, आप हो गए जो आपने कंपनी बनाई है तो आप entrepreneur हो गए, और आपके कंपनी के अंदर जो व्यक्ति काम कर रहा है वो इंट्राप्रेन्योर हो गया। ओके, अब आप लोग अच्छे समझ गए होंगे, तो आइए देखते हैं। An entrepreneur is like a creative and driven person who works inside a company, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो किसी कंपनी के अंदर काम करता है, ठीक है। Next point, they are like a special kind of employ who acts a bit like a boss but they are not the owner of the company. इसका मतलब है कि जो इंट्राप्रेन्योर होता है वो एक स्पेशल काइंड का पर्सन होता है, ठीक है, जो कि बॉस की तरह बिहेव तो करता है, ठीक, लेकिन वो उस कंपनी का ओनर नहीं होता है, ठीक है। उस कंपनी का ओनर कौन होता है? entrepreneur, ई वाला entrepreneur, और ये इंट्राप्रेन्योर होता है जो आई वाला होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, They take the initiative to come up with new ideas, projects and way to improve things. इसका मतलब है कि जो इंट्राप्रेन्योर होता है वो सैलरी बेसिस पे काम करता है, ठीक है, जिसमें उनको सैलरी दी जाती है, प्रमोशन दी जाती है और उनको पूरी जो रिसोर्सेस या मटेरियल प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो उनको जो प्रोजेक्ट्स मिलते हैं उस पर काम करना होता है, अपनी न्यू न्यू आइडियाज़ को यूज़ करके, इनोवेटिव जो आइडियाज़ होते हैं, other things. Okay, next point है हमारा some example of entrepreneur is Sundar Pichai, CEO of Google. Okay, तो देखिए जो इंट्राप्रेन्योर होते हैं वो हो गए आपके सुंदर पिचाई, जो कि गूगल के सीईओ हैं, इनको तो आप सबको ही जानते ही होंगे। और एंटरप्रेन्योर कौन है गूगल के? लैरी पेज। ओके, तो ये हो गए उसके मालिक। और जो सुंदर पिचाई हैं वो एक स्पेशल काइंड के एम्प्लॉय हैं उस कंपनी के अंदर, गूगल के अंदर। ओके, तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो अगला टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ एंटरप्रेन्योर। ओके, इसमें हमको पढ़ना है कि एंटरप्रेन्योर कितने टाइप के होते हैं। तो इसमें पहला है on the basis of business, जिसमें चार एंटरप्रेन्योर के टाइप्स होते हैं, ठीक, जिसमें है बिजनेस एंटरप्रेन्योर, ट्रेडिंग, इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल। तो पहले इसमें पढ़ेंगे बिजनेस एंटरप्रेन्योर क्या होता है। तो देखिए, बिजनेस एंटरप्रेन्योर एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि एक नए बिजनेस को स्टार्ट करता है, जिसमें वो खुद के पैसे लगाता है, उसमें हाई रिस्क लेता है और उसमें मार्केट में जो नीड्स हैं उसको पूरा करते हुए एक नए बिजनेस को लॉन्च करता है, ठीक, जिसमें वो पैसे भी कमा सके। ओके, तो ये हो गया आपका बिजनेस एंटरप्रेन्योर। नेक्स्ट है हमारा ट्रेडिंग एंटरप्रेन्योर। ओके, तो ट्रेडिंग एंटरप्रेन्योर क्या होता है? एक ऐसा व्यक्ति जो कि गुड्स या फिर सर्विसेज को बाई एंड सेल करता है, जिससे कि वो प्रॉफिट बना सके। वो मार्केट में ये अपॉर्चुनिटी ढूंढता है कि वो चीज़ें या फिर जो प्रोडक्ट या सर्विसेज हैं उसको कम दामों में खरीदता है और ज़्यादा दाम होता है उसमें बेच देता है। ओके, तो ये होता है हमारा ट्रेडिंग एंटरप्रेन्योर। नेक्स्ट है हमारा एग्रीकल्चरल एंटरप्रेन्योर। ओके, तो आइए देखते हैं। एग्रीकल्चरल एंटरप्रेन्योर एक ऐसा एंटरप्रेन्योर होता है जो कि एक बिजनेस या फिर एक स्टार्टअप को स्टार्ट करता है। रिलेटेड किससे होता है? फार्मिंग से हो गया, एग्रीकल्चर से हो गया, क्रॉप से हो गया, ठीक है, जिसमें वो नए नए इनोवेशन करता है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट से, नई नई टेक्नोलॉजी यूज करता है ताकि जो फार्मिंग होती है, जो एग्रीकल्चरल होते हैं वो अच्छे से हो सके, ठीक है, जिसकी वजह से उसमें उसे कुछ आमदनी भी होती है। तो ये हो गया आपका एग्रीकल्चरल एंटरप्रेन्योर। नेक्स्ट देखते हैं इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योर। ओके, तो देखिए इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योर एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि मैन्युफैक्चरिंग करता है गुड्स या फिर जो सर्विसेज होते हैं रिलेटेड टू इंडस्ट्रियल। ओके, तो एक ऐसा व्यक्ति जो कि ऐसे प्रोडक्ट को बनाता है या फिर इनोवेट करता है जो कि इंडस्ट्रियल से रिलेट होते हैं। ओके, जैसे कि फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, सर्विसेज प्रोवाइड करता है फैक्ट्री में। ओके, तो ये हो गया आपका इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योर। तो आगे बढ़ते हैं।
तो टाइप्स ऑफ entrepreneur में जो नेक्स्ट बेस है वो है on the basis of technology, ठीक है, मतलब कि टेक्नोलॉजी के बेसिस पे कितने टाइप के entrepreneur होते हैं। तो इसमें पहला है आपका टेक्निकल entrepreneur, दूसरा है नॉन टेक्निकल entrepreneur और तीसरा है प्रोफेशनल entrepreneur। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि टेक्निकल entrepreneur क्या होता है। तो देखिए, टेक्निकल entrepreneur एक ऐसा व्यक्ति या entrepreneur होता है जो कि जो वो स्टार्ट करता है, जो प्रोडक्ट बनाता है वो टेक्निकली रिलेटेड होता है, जिसमें वो टेक्निकल स्किल्स और टेक्निकल नॉलेज को यूज करके प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज या फिर आप कह सकते हैं सॉल्यूशन को लॉन्च करता है मार्केट में। ओके, जो कि रिलेटेड होता है आपके टेक्नोलॉजी के फील्ड से, इंजीनियरिंग के फील्ड से या फिर साइंस के फील्ड से। ओके, तो ये हो गया आपका टेक्निकल entrepreneur। नेक्स्ट हमारा नॉन टेक्निकल entrepreneur। तो नॉन टेक्निकल entrepreneur क्या होता है, इसी का उल्टा। ओके, तो इसमें जो व्यक्ति होता है वो टेक्निकली ज़्यादा फोकस नहीं करता है चीज़ों पे। ये जैसे कि काम करते हैं, जैसे कि हॉस्पिटैलिटी हो गई, रिटेलिंग में हो गई, थोक विक्रेता हो गया, कंसल्टिंग का काम हो गया, या फिर सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री में जो entrepreneur होते हैं वो होते हैं आपके नॉन टेक्निकल entrepreneur। और थर्ड है आपका प्रोफेशनल entrepreneur। तो आइए देखते हैं ये क्या होता है। ओके, तो जो प्रोफेशनल entrepreneur होते हैं वो एक ऐसे entrepreneur होते हैं जो कि अपने बिजनेस को स्टार्ट करते हैं अपने एक्सपर्ट के बेस पे। ओके, जैसे वो जिस फील्ड में एक्सपर्ट होते हैं उस फील्ड में वो अपने बिजनेस को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसे entrepreneur को प्रोफेशनल entrepreneur कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई डॉक्टर, डॉक्टर के फील्ड में एक्सपर्ट है, या फिर लॉयर के फील्ड में हो गया, अकाउंटेंट्स के फील्ड में हो गया, कंसल्टेंट्स के फील्ड में हो गया, या फिर आर्किटेक्ट्स हो गया, और बहुत सारे हैं। तो ऐसे जो entrepreneur होते हैं जो अपने फील्ड में एक्सपर्ट होते हैं वो होते हैं आपके प्रोफेशनल entrepreneur। ओके।